नमस्कार, Crico देख रहे हैं आप। जय हिंद, मैं हूं raunak और इतिहास गवाह है कि जब जब इंसान की फटी है तब तब उसकी मुंडी भगवान के सामने झुकी है। Ahmedabad Test में Kohli की लॉन्ग अवेटेड Century लग गई और फैंस के कलेजे को ठंडक मिल गई। मैच भी अब रोमांचक मोड़ पर पहुंच चुका है, जिसका डिटेल हमने आपको अपने nopo चैनल पर वीडियो बनाकर बता दिया। जाकर उस वीडियो का दर्शन जरूर करें, कृपा बरसेगी। और यहां हम करेंगे किंग के मन में आए परिवर्तन की बात।
Do I look the puja part types?
Kohli भाई देर आए मगर दुरुस्त आए। पिछले कुछ महीनों से भगवान के हर चौखट पर माथा टेकने का फल विराट Kohli को मिलता जा रहा है। पहले नीम करोली बाबा जी के यहाँ, महाराज जी के यहाँ गए दर्शन के लिए तो वनडे में दो Century लग गई। फिर वृंदावन गए राधे राधे बोलते हुए, और फिर आखिर में उज्जैन के महाकाल के दर्शन किए तो 24 टेस्ट मैच बाद Kohli को Century के दर्शन हो गए। बोलो हर हर महादेव। तो साफ है कि जब सारे रास्ते बंद हों तो भगवान पर दिल से भरोसा करना ही सबसे सही टेक्निक होता है जीवन जीने का। देश बहुत बहुत आभारी है अनुष्का भाभी का, जिन्होंने विराट के अंदर एक गजब का परिवर्तन किया है।
चौका मारना, चौका। क्या कर रहा है? ए Kohli, चौका मार।
वैसे सुनने में यह भी आया है कि स्मिथ ने Kohli से नीम करोली बाबा जी का बोले तो महाराज जी का पता मांगा है। <laughs> क्या यह बात सही है? हेलो। वैसे जोक सपाट, अहमदाबाद में पिच भी सपाट थी और सपाट पिच पर Kohli ने खोल दिए रनों के कपाट। विराट Kohli ने करीब करीब साढ़े तीन साल लंबे समय बाद टेस्ट में Century लगाई है, मगर देर से ही सही ये Century बहुत टाइम पे आई है। Kohli के टेस्ट में ये अट्ठाईसवां और करियर का पचहत्तरवां शतक रहा और ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ ये उनकी आठवीं Century रही। अपनी इस पारी में विराट ने एक खास रिकॉर्ड भी अपने नाम कर लिया। Kohli इस पारी के साथ ही ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ सबसे ज्यादा रन बनाने के मामले में दूसरे नंबर पर आ चुके हैं। उन्होंने वेस्टइंडीज के दिग्गज बल्लेबाज ब्रायन लारा को पछाड़ा है। वेस्टइंडीज के स्टाइलिश और धाकड़ पूर्व बल्लेबाज लारा ने ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ कुल बयासी इंटरनेशनल मैच खेले। इस दौरान उन्होंने बारह शतकों की मदद से चार हजार सात सौ चौदह रन बनाए। लारा ने ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ टेस्ट में दो सौ सतहत्तर रनों की एक पारी भी खेली थी। वहीं Kohli ने ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ अब तक उन्यासी इंटरनेशनल मैच खेले, जिसमें उन्होंने पचास पॉइंट आठ की एवरेज से सोलह शतक और चौबीस अर्धशतक लगाए हैं। Kohli अभी तक ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ चार हजार आठ सौ से ज्यादा रन बना चुके हैं। वहीं ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ सबसे ज्यादा रन बनाने के रिकॉर्ड क्रिकेट के भगवान सचिन तेंदुलकर के नाम है। मास्टर ब्लास्टर ने कंगारुओं के खिलाफ एक सौ दस इंटरनेशनल मैचों में बीस शतक और इकतीस अर्धशतक की मदद से उनचास पॉइंट छह आठ की एवरेज से छह हजार सात सौ सात रन बनाए हैं। टेस्ट क्रिकेट में काफी लंबे वक्त बाद विराट Kohli के बल्ले से शतक निकला। Kohli का पिछला टेस्ट शतक आया था बांग्लादेश के खिलाफ नवंबर दो हज़ार उन्नीस। इसके बाद Kohli ने छह पारियों में पचास तो बनाई, मगर तीन डिजिट वाला डिजिट डांस नहीं कर पाए। मगर जैसा कि हमने पहले कहा कि अहमदाबाद की पिच है सपाट और Kohli ने खोल दिए रनों के कपाट और इस कपाट के पीछे से निकला Kohli के करियर का पचहत्तरवां शतक। विराट के इस शतक में सबसे खास बात यह रही कि उन्होंने इस पारी में सौ रनों तक पहुंचने के लिए केवल पांच चौके लगाए। Kohli ने इस पारी में अपना पांचवां चौका तब लगाया जब वो सिर्फ अट्ठाईस रन पर थे और फिर उसके बाद अगले एक सौ इक्यानवे गेंदों पर Kohli ने सिर्फ सिंगल, डबल और ट्रिपल लेकर Century तक का रास्ता तय किया। एक बार Century पूरी हुई तो Kohli ने गियर शिफ्ट किया और अगले सत्तर गेंदों में पचास बनाकर अपने टेस्ट करियर में ग्यारहवीं बार डेढ़ सौ का आंकड़ा पार किया। सौ से डेढ़ सौ तक पहुंचने में Kohli ने छह चौके लगाए। किंग Kohli के शतक ने Ahmedabad Test में एक चीज तो पक्की कर दी कि अब India ये टेस्ट मैच हार तो नहीं सकती, लेकिन जीत सकती है अगर चाहे तो। तो क्या लगता है आपको, क्या Kohli का शतक टीम India को जीत दिलाने में काम आएगा? क्या Ahmedabad Test पांचवें दिन वनडे और टी ट्वेंटी जैसा हो जाएगा? अगर ऐसा हुआ और India जीती तो मैन ऑफ the match कौन होगा? आपके ऑप्शन है A Virat, B Kohli, C king या डी किंग विराट कोहली? ये कमेंट सेक्शन में कमेंट करके आप जरूर बताइएगा, साथ में अपना नाम लिखना मत भूलिएगा। कैसी लगी आज की वीडियो ये भी जरूर शेयर करिएगा। बाकी वीडियो पसंद आई हो तो आगे तक लोगों तक पहुंचाइएगा, शेयर करिएगा और हमारे Crico Channel को जरूर सब्सक्राइब करिएगा। किंग कोहली के लिए दो शब्द अच्छे जरूर लिख कर जाइएगा कॉमेंट सेक्शन में। अपना ख्याल रखिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग। जल्दी मिलते हैं। जय हिंद।